Hello friends, welcome to Chandravanshi academy. तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग बात करने वाले हैं geography NCERT book class six से chapter two globe latitudes and longitudes. चलिए देखते हैं इस वीडियो में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं और सीखने वाले हैं। तो पहला है GLOBE. GLOBE के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, फिर इक्वेटर, नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड। चलिए स्टार्ट करते हैं।
अरे कहना क्या चाहते हो?
Chandravanshi academy को सब्सक्राइब करो यार, और बेल आइकन को ज़रूर दबाओ। बस यही कहना चाहते हैं।
पचास बार बोले हैं, पढ़ने लिखने वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए, हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
GLOBE, GLOBE आपने अपने स्कूल्स में, क्लासरूम में, ठीक है, या अपने घर में भी देखा होगा। वो क्या है, एकदम एकदम अर्थ के शेप का दिखता है। आपने पढ़ा ही है कि अर्थ की जो शेप है वो कौन सी शेप है, जियोइड शेप है। ऊपर से फ्लैट होता है और बीच में राउंड होता है। तो उसी कुछ इसी तरह का जो है GLOBE भी दिखता है। तो ये क्या है, true model of the earth. तो GLOBE की डेफिनेशन क्या है, globe is the true model of the earth. और ये जो GLOBE है वो बहुत सारे साइजेस में आता है। कुछ आपने देखा है कुछ छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, ठीक है। कोई कुछ जो है बलून जैसे दिखते हैं, वो जो है बहुत आसानी से कैरी किए जा सकते हैं। बलून क्या होता है कि जब उसमें हवा भरी तो वो फूल गया, बड़ा दिखने लगा, और जब बलून जो है उसमें से हवा निकाल दी तो वो छोटा दिखने लगा। तो उसको आसानी से कैरी किया जा सकता है उस तरह के GLOBE को, ठीक है। फिर जो है इसमें जो ओशियन, कंट्रीज़ और कॉन्टिनेंट्स जो बने होते हैं वो एग्जैक्टली वही साइज़ के होते हैं जैसा अर्थ में होता है। अगर जो है, अगर अर्थ का शेप मतलब अगर आपके GLOBE के बराबर है तो उसमें जो शेप्स हैं, जो कंट्री के शेप्स बने हुए हैं, साइज़ बनी हुई है ओशियंस की, वो सब सब एग्जैक्टली सेम रहेगा, ठीक है। अगर तो आपको पता है कि अर्थ कितना बड़ा है, तो उस हिसाब से जो है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसकी जो है ओशियन कितने हैं, कंट्रीज़ कितनी है, ठीक है, और जो है उसकी कितनी जो है एरिया वो कवर कर रहा है, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली आप उसको जो है देख सकते हैं। इसको रोटेट भी किया जा सकता है, ठीक है। GLOBE को हम किसी भी साइड से रोटेट कर सकते हैं, लेफ़्ट से राइट या राइट से लेफ़्ट, वेस्ट टू ईस्ट या ईस्ट टू वेस्ट। तो ये घूमता किस पे है, इसको तो एक नीडल जो है दोनों तरफ से नीडल लगी रहती है, उसी के थ्रू वो घूमता है, ठीक है। तो वो नीडल को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सिस।
ये देखिए, ये एक नीडल है, ये इसी के थ्रू ये गोबल, GLOBE जो है ये घूम रहा है, ठीक है, टिल्टेड फॉर्म में रहता है ये, ठीक है। Needle fix to a globe in a tilted manner called axis. देखिए ये जो लाइन है इसी को हम क्या बोलते हैं, एक्सिस बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे दो पॉइंट्स हैं, ठीक है, दो पॉइंट्स हैं जहाँ से नीडल पास हो रही है, एक है ऊपर का पॉइंट, ठीक है, और ये है नीचे का पॉइंट। तो दोनों पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, पोल्स, ठीक है। आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा होगा कि नॉर्थ पोल होता है, साउथ पोल होता है, नॉर्थ तारा भी पढ़ा है, ध्रुव तारा, है ना। तो वही दो पोल्स होते हैं, ऊपर के पॉइंट को हम नॉर्थ पोल बोलते हैं और नीचे के पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, साउथ पोल, ठीक है। It can be moved around needle from west to east, मतलब GLOBE को हम मूव कर सकते हैं वेस्ट टू ईस्ट। एग्जैक्टली जो है GLOBE को हम किसी भी साइड से मूव कर सकते हैं, वेस्ट टू ईस्ट या ईस्ट टू वेस्ट, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जो अर्थ है हमारी वो एक ही साइड में मूव करती है, वो क्या है, वेस्ट टू ईस्ट या लेफ्ट टू राइट, ठीक है। आप देख भी सकते हैं यहाँ पे जो अर्थ मूव कर रही है वो क्या है, लेफ्ट हैंड डायरेक्शन के थ्रू राइट हैंड डायरेक्शन की तरफ मूव कर रही है, ठीक है। और जो रियल अर्थ होती है इसमें ये कोई नीडल वीडल नहीं लगी होती है, ये, ये जो है एक इमेजिनरी जो है लाइन है जो हमने अपने जो है आ, समझने के लिए जो है इसको यूज़ किया है, ठीक है। क्योंकि कोई भी आप ऑब्जेक्ट देखिएगा जो गोल गोल घूम रही है वो एक एक्सिस पे घूमती है, ठीक है। आप जानते ही हैं जो आप टॉप यूज़ करते हैं, जो लट्टू होता है उसको नचाते हैं तो वो किस पे फिक्स होती है, एक नीडल पे फिक्स होती है, ठीक है। जब आप उसको यू जो यू नचाते हैं तो क्या होता है, वो एक जो पॉइंट होता है, नी, कील का जो पॉइंट होता है उसी पे गोल गोल घूम रही होती है, ठीक है। तो वैसे ही जो है GLOBE भी एक नीडल के थ्रू घूम रही होती है, लेकिन जो है वो एक नेचुरल चीज़ है तो उसको कोई जो है नीडल की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं एक और इमेजिनरी लाइन की जिसका नाम है इक्वेटर। इक्वेटर की डेफिनेशन क्या है, imaginary line divides globe into two equal halves called equator. आप देख सकते हैं ये जो लाइन है बीच में, ठीक है, ये इसे हम क्या कहते हैं, इक्वेटर। तो ये जो है इस लाइन को क्यों यूज़ किया जाता है, इस लाइन को जो है प्लेसेस आइडेंटिफाई करने के लिए यूज़ किया जाता है, जो उसके ऊपर और भी बहुत सारी लाइंस बनाई जाती हैं, ठीक है। ये सारी इमेजिनरी लाइंस है, कोई ऐसी लाइन नहीं है अर्थ में, ये बस प्लेसेस लोकेट करने के लिए ये लाइंस को हम ड्रॉ करते हैं। तो पहला जो, जो ये मेन जो है रेफरेंस पॉइंट होता है बाकी सारे लाइंस का, ठीक है। ये जो लाइन, ये ऊपर की लाइंस है, तो इस, ये अर्थ को जो है टू पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो ये क्या है, सब फर्स्ट पार्ट जो है इसके ऊपर वाला पार्ट है नदर्न हाफ, और इसके नीचे वाला पार्ट है सदर्न हाफ। तो नदर्न हाफ को हम बोलते हैं नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हाफ को हम बोलते हैं सदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है। जो भी, जो भी पैरेलल्स ऑफ सर्कल हैं, ठीक है, all parallels, all the parallel circles from equator to the poles called parallels of latitude. मतलब जो भी जो लाइंस है वो इक्वेटर के थ्रू जो भी सर्कल बन रहा है यहाँ पे दिख रहा है आपको ऊपर नीचे, उन सबको हम क्या बोलते हैं, पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड। ये जो इक्वेटर है ये रिप्रेजेंट करता है ज़ीरो डिग्री को। Distance from equator to either of the poles of circle is one by four of the three of three sixty degree, that is ninety degree. जो डिस्टेंस है, जो डिस्टेंस है पोल की इक्वेटर से, किसी भी, किसी भी पोल की, नॉर्थ पोल हो या साउथ पोल हो, उसकी जो डिस्टेंस है वो कितनी है, one by four of three sixty degree, मतलब नाइन्टी डिग्री। ये इक्वेटर मैंने बताया कि एक इम्पॉर्टेंट रेफरेंस पॉइंट है प्लेसेस लोकेट करने के लिए अर्थ में, ठीक है। अगर आपको जो है इंडिया को लोकेट करना हो अगर, अ, अर्थ में, तो कहाँ बताएँगे कि इंडिया कहाँ पे है, तो इंडिया जो है इक्वेटर के ऊपर आता है, ठीक है। तो इंडिया इक्वेटर के ऊपर आता है तो वो कौन से प्लेस में है, नदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। और, और ज़्यादा एग्जैक्टली हम बताएँगे जब आप जो है देख पाएँगे, ठीक है, अच्छे से जो है लोकेट करना सीख जाएँगे। Parallels of north and northern latitudes, ठीक है, जो पैरेलल्स जो कि नॉर्थ के ऊपर मतलब इक्वेटर के ऊपर है नदर्न हेमिस्फीयर में, उसको क्या बोलते हैं हम, नदर्न LATITUDES। और पैरेलल जो कि साउथ पे है वो, ठीक है, साउथ, साउथ सदर्न हेमिस्फीयर में है, वो क्या बोलते हैं उनको, सदर्न LATITUDES, ठीक है। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ LATITUDES हम पढ़ लेते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। ये इक्वेटर के ऊपर होता है तो नॉर्थर्न साइड में है, तो ये कौन सा है, tropic of Cancer northern latitude है, ठीक है। इसकी डिग्री हम लोग याद रखेंगे twenty three one by two degree north. फिर उसी के ऊपर है एक और नॉर्दर्न लैटिट्यूड आर्कटिक सर्कल, इसकी डिग्री हम लोग याद रखेंगे sixty two one by two degree north, ठीक है। फिर इक्वेटर के जस्ट नीचे देखिए आप जो है यहाँ पे है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, तो ये जो है इक्वेटर के नीचे है, तो मतलब ये सदर्न लैटिट्यूड है, तो इससे भी हम लोग याद रखेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन 23 one by two degree south, और ये उसके नीचे जो है आर्कटिक सर्कल 62 one by two degree south, ठीक है, जो कि ये, ये भी क्या है एक सदर्न लैटिट्यूड है। तो ये latitudes इम्पॉर्टेंट क्यों है? ये इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसी से जो है हम डिफाइन कर पाते हैं कि कौन सी जगह पे कितनी गर्मी है, कितनी सर्दी है, ठीक है। ये जो है वेदर को भी बताने में भी जो है हेल्पफुल है, ठीक है। तो ये सारी बातें हम जो है नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Till then take care, good bye.
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।